Hello friends, welcome to my channel. आज हम जैसे ये ब्लाउज में रिंकल्स कैसे, जैसे ब्लाउज के आर्महोल में रिंकल्स पड़ते हैं या chunnat पड़ती है, तो उसका प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे कि अ, कैसे पड़ते हैं और कितना लेना है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, जो नए नए सिलने वाले होते हैं उनका ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है। क्या हो जाता है, यहाँ पे जो सिलने के बाद जो है यहाँ पे हमारी ये chunnat पड़ती है, तो ये chunnat नहीं आनी चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे जब भी हम ये मेजरमेंट के ऊपर रहता है, जो भी आप आर्महोल लेंगे तो ये मेजरमेंट चेस्ट के हिसाब से ये आर्महोल लेना पड़ता है। जब आप चेस्ट के हिसाब से आर्महोल नहीं लेंगे तो यहाँ पे आपकी chunnat आएगी, तो चेस्ट के हिसाब से आप आर्महोल लोगे तो ये प्रॉब्लम आपका क्लियर हो जाएगा। आज मैं ये इस वीडियो में यही देख, दिखाने वाली हूँ कि ये जो chunnat पड़ती है, बाजू में जो chunnat पड़ती है तो ये क्यों पड़ती है और उसका मतलब कितने चेस्ट के लिए कितना आर्महोल लेना है, ये भी मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो आप वीडियो जो है हमारा ये लास्ट तक देखिए, ताकि आपका ये जो प्रॉब्लम है, आपका प्रॉब्लम ये आर्महोल में chunnat पड़ती है, ये प्रॉब्लम जो है वो आपका क्लियर हो जाएगा। तब देखिए यहाँ पे हमने ये ब्लाउज लिया है। मैं पहले आपको पेपर के ऊपर पहले समझाती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, पहले हमें ये लंबाई लेनी पड़ती है। पहले लंबाई लेते हैं, लंबाई के बाद यहाँ पे हम गले का नाप डालते हैं, यहाँ पे हम शोल्डर का नाप लेते हैं, यहाँ पे हम आर्महोल का नाप लेते हैं। यहाँ से यहाँ तक हमारा चेस्ट का वन फोर्थ आता है और यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन जो रहता है, जैसे डेढ़ इंच हो या दो इंच हो, जो भी आपका एक्स्ट्रा मार्जिन होगा वो आपका रहता है। अभी ये जो आर्महोल है हमारा, ये चेस्ट के हिसाब से रहता है, जैसे बत्तीस इंच के लिए अलग रहता है, चौंतीस इंच के लिए अलग रहता है। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, जैसे ये आर्महोल जो है ये चेस्ट के हिसाब से लेना पड़ता है। और लंबाई जो है, लंबाई तो सेम रहती है, जितनी भी लंबाई होगी आपकी ब्लाउज की उसमें आपको एक इंच प्लस करना है। लेकिन आर्महोल जो है उसका ही आपको मतलब कम ज़्यादा हो जाता है तो समझ में नहीं आता। तो मैं आज इस वीडियो में आपको बताती हूँ कि कितना लेना है। जैसे हम बत्तीस इंच, बत्तीस इंच का ब्लाउज हो तो आपको यहाँ से यहाँ तक आर्महोल जो है वो साढ़े पाँच इंच लेना है। जैसे तीस इंच, अट्ठाईस तीस इंच का हो तो आप सवा पाँच इंच ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप सवा पाँच इंच आर्महोल ले सकते हैं। बत्तीस इंच का आर्महोल हो, बत्तीस इंच, बत्तीस चेस्ट का हो, ये देखिए बत्तीस चेस्ट का यानी कि चेस्ट का वन फोर्थ, चेस्ट का वन फोर्थ है हमारा आठ इंच, आठ का फोर्थ भाग यानी कि बत्तीस का फोर्थ भाग हुआ हमारा आठ इंच, यानी कि बत्तीस चेस्ट है। बत्तीस चेस्ट के लिए हमें आर्महोल लेना है साढ़े पाँच इंच, तो हमने ये साढ़े पाँच इंच पे आपको ये मार्किंग किया है। तो बत्तीस चेस्ट के लिए आपको आर्महोल लेना है साढ़े पाँच इंच। उसके बाद जैसे चौंतीस इंच, छत्तीस, अड़तीस और चालीस, बेचालीस, चौवालीस। अब यहाँ पे हमें ये चेस्ट के हिसाब से हमें आर्मोल लेना है। चेस्ट के हिसाब से हमें आर्मोल लेना है तो यहाँ पे हमने तीस इंच के लिए सवा पाँच इंच लेना है, बत्तीस चेस्ट के लिए हमने साढ़े पाँच इंच लिया है, चौंतीस चेस्ट के लिए हम छः इंच लेंगे, चौंतीस के लिए हमें छः इंच लेना है। जैसे यहाँ पे हमें चेस्ट का वन फोर्थ लेते हैं तो यहाँ से यहाँ तक आर्मोल जो है वो हमें छः इंच लेना है। यहाँ से यहाँ तक हमने छः इंच लिया है। और चौंतीस छत्तीस के लिए भी आप छः इंच ले सकते हैं। जैसे चौंतीस और छत्तीस के लिए आप ये जो आर्मोल है ये आप छः इंच ले सकते हैं। अभी यहाँ पे हमें अड़तीस चेस्ट के लिए, अड़तीस चेस्ट के लिए आपको लेना है सवा छः इंच। यहाँ पे आपको आर्मोल लेना है, यहाँ से यहाँ तक आपको लेना है सवा छः इंच। अड़तीस चेस्ट के लिए हमने ये सवा छः इंच लिया है। चालीस चेस्ट के लिए भी आप सवा छः इंच ले सकते हैं। चालीस चेस्ट के लिए भी आप सवा छः इंच ले सकते हैं। बेचालीस चौवालीस के लिए आपको लेना है साढ़े छः इंच। आपको कितना लेना है? साढ़े छः इंच। यहाँ पे हमें साढ़े छः इंच आपका ये आर्मोल लेना है। तो हेल्दी होगा, जैसे फोर्टी फोर या फोर्टी सिक्स इंच का होगा तो आप पौने सात इंच भी ले सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि साढ़े छः तो साढ़े छः इंच लेना है। जहाँ पे आपको ये ब्रॉडनेस ज़्यादा होगा तो आपको पौने सात इंच भी, जैसे चौवालीस, छियालीस या फोर्टी एट चेस्ट के लिए भी आप पौने सात इंच आर्मोल जो है वो ले सकते हैं। ये हुई आर्मोल की बात। जैसे यहाँ से यहाँ तक आपको जो आर्मोल लेना है, कितना लेना है, चेस्ट के हिसाब से हमें आर्मोल लेना पड़ता है। लेकिन यहाँ से यहाँ तक हमें गोलाई कैसे देनी है, इससे क्या हो जाता है, जैसे कम ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हमारे ये ब्लाउज में रिंकल्स आ जाते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है हमारा, ये हमें क्लियर करना है। तो ये जो यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे ये जो ब्लाउज है तो इसे हमें कमर का नाप लेना है। पहले हमें कमर का नाप लेना है। जब भी हम ब्लाउज ये यहाँ पे हमें गोलाई देनी है, गोलाई देने से पहले हमें ब्लाउज में कमर का नाप लेना है। तीस इंच तक आपके ब्लाउज की, तीस इंच तक आपका ब्लाउज का कमर होगा तो आपको गोलाई देनी है फ्रंट साइड की एक इंच के और बैक साइड की डेढ़ इंच पे। मैं आपको फिर से बताती हूँ, यहाँ पे आपको कमर का नाप जो हमारा तीस इंच होगा, तीस इंच, अट्ठाईस इंच, सत्ताईस इंच, जो भी आपका कमर का नाप होगा, तो ये कमर के ऊपर डिपेंड रहता है। ये जो ये जो गोलाई है हमारी, ये कमर के ऊपर डिपेंड है। तो यहाँ पे तीस इंच के अंदर साढ़े सत्ताईस हो, साढ़े अट्ठाईस हो, साढ़े उनतीस हो, तीस इंच हो तो यहाँ तक आपको गोलाई जो है वो देनी है। फ़र्स्ट गोलाई यानी कि फ्रंट साइड की गोलाई देनी है आपको एक इंच पे और बैक साइड की गोलाई देनी है आपको डेढ़ इंच पे। उसके बाद जब हमारा कमर से ज़्यादा यानी कमर तीस से ज़्यादा होगी, इकतीस इंच थर्टी टू, थर्टी फोर, जो भी आपके कमर की लेंथ चौड़ाई होगी तब आपको ले, ये लेनी है, जो गोलाई है वो लेनी है। फ्रंट साइड की गोलाई लेनी है आपको डेढ़ इंच पे और बैक साइड की गोलाई आएगी आपकी दो इंच पे। जैसे जितना भी आपका कमर होगा thirty one, thirty two, thirty three जो भी आपका कमर होगा तीस से ज़्यादा होगा ना तो आपको ये जो गोलाई है वो लेनी है फ्रंट साइड की डेढ़ इंच पे और बैक साइड की दो इंच पे। जैसे ये आप क्लियर लोगे, जैसे चेस्ट के हिसाब से मैंने आर्म होल कितना लेना है ये मैंने आपको दिखाया है। चेस्ट के हिसाब से जैसे छोटा ब्लाउज होगा तो सवा पाँच इंच आप ले सकते हैं। थर्टी टू थर्टी टू के लिए हम साढ़े पाँच इंच लेंगे, थर्टी फोर के लिए हम सिक्स इंच लेंगे, थर्टी सिक्स के लिए भी हम सिक्स इंच लेंगे, थर्टी एट के लिए हमें सवा छः इंच लेना है, फोर्टी के लिए हमें फोर्टी के लिए भी हमें सवा छः इंच लेना है, फोर्टी टू के लिए हमें साढ़े छः इंच लेना है और चौवालीस के लिए भी हमें साढ़े छः इंच लेना है। और यहाँ पे जैसे फोर्टी सिक्स, फोर्टी एट होगा तो आपको पौने सात इंच आपको लेना है। लेकिन 44 या 42 के लिए जो यहाँ पे आपका हेल्दी हेल्दी होते हैं कोई कोई लोग, तो यहाँ पे आप इस तरह से पौने सात इंच भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप इस तरह से जैसे कमर का नाप आपको लेना है, कमर के हिसाब से आपको ये गोलाई देनी है। तो कमर 30 के अंदर होगा तो आपको एक इंच और डेढ़ इंच पे लेनी है, और कमर 30 से ज्यादा होगी तो आपकी ये जो गोलाई है ये डेढ़ इंच और बैक साइड की दो इंच पे आनी है। तो इस तरह से आप चेस्ट के हिसाब से ये जो आर्मोल है ये लेंगे और चेस्ट के हिसाब से जो आर्मोल है, ये आर्मोल जो है, ये बॉक्स जो बनाते हैं ये लेंगे और ये गोलाई जो है ये कमर के हिसाब से आप डालोगे तो आपका ये रिंकल्स का जो प्रॉब्लम है यहाँ पे हमारे जो ब्लाउज में सिलने के बाद यहाँ पे आपको जैसे सिलने के बाद जब ब्लाउज हम पहनते हैं तो यहाँ पे इस तरह से chunnat आती है, तो ये प्रॉब्लम जो है वो ये प्रॉब्लम आपका क्लियर हो जाएगा। ये जैसे चेस्ट के हिसाब से आर्मोल जो है कम ज़्यादा हो जाता है, नेक की चौड़ाई जो है उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो आर्मोल का और ये रिंकल्स का जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताया है ये चेस्ट के हिसाब से रहता है और कमर के हिसाब से रहता है। आप इस तरह से ब्लाउज की कटिंग करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे कमर आपका कितना लेना है, पहले आपको चेस्ट नापनी है, चेस्ट मैंने आपको दिखाया भी है कि चेस्ट के हिसाब से आर्मोल कितना लेना है, तो चेस्ट नापने के बाद ये आर्मोल आपको लेना है चेस्ट के हिसाब से। और जब हम गोलाई देंगे तो आपको कमर नापना है, कमर नापने के बाद आपको ये गोलाई देनी है। इस तरह से आप अच्छे से ये जो नाप आप लेकर ब्लाउज की कटिंग करोगे तो आपका ये प्रॉब्लम जो है रिंकल्स का ये क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको ये Blouse में chunnat कैसे पड़ती है ये मैंने आपको क्लियर किया है। तो आप इस तरह से, इस तरीके से मेरा पूरा वीडियो आप देखोगे तो आपका ये रिंकल्स का प्रॉब्लम भी क्लियर हो जाएगा। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. और भी आपको कुछ प्रॉब्लम आएगा तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बता सकते हैं। मैं आपको उस जो भी आपका प्रॉब्लम होगा मैं वीडियो उसका वीडियो बनाऊंगी और आपका जो भी ब्लाउज में जो भी आपका कम ज़्यादा होता है या जो भी प्रॉब्लम्स होगा मैं आपका क्लियर करूंगी।